नमश्कार मेरी सवई मैं आपका फिरसे स्वागत ahamग्यप को रस्तों भताने जा रहे हुँ वह बहुत ही शर्द्यों में खाने में मज़िदार होती है沃ष क्यों नाम है बनडाबि स्टाल से lüए और 2 आटे होई की सस्ठीर कोकीð काव्पाय तक्तित सब एंध करते हो फिल मैंने किनिगे क्यासी थे घ्राइए जिसके लिए हैं में डिया आटे की और नियी ने किनिंगीजिक कीज खाला है पहले आप गी है जो इसका हाफी यूज कीजिएगा अगर हमें जूत पड़ी तो हम इसके अंदर ओ डालेंगे यह देखिए यह लगबग हमारा गी पिंगल चुका है तो इसको थोड़ी सी तेरोर इसके छोड़ी सी गी रहा है उसको भी हम अच्छी तरह से पिंगला लेते है तो अच्छी तरह से पिंगलने के बाद हमने जो बन केजी अटा लिया था उसको डालना स्टाट करना है थोड़ा थोड़ा करके ही डालना के लिया एक दम से आप इसको में डालेगे तो अगर गी कम पड़ा तो हम इसके अंदर और राल सकते हैं इस तरह से हमने दिले-दिले अट्टे को गी के अंदर आड़ करना है चितरा से अब हमने इसको चितरा से अट्टे के अंदर ही मिक्स करना है अट्टे को अच्छी तरह से मिक्स हो चुक है और हमने अट्टे को गी के अंदर अच्छी तरह से इसको मिक्स करके इसको लोग फ्लें पर इसको भूलना है जिससे कि हमारा आटा कच्चा नहीं रहेगा और इससे हमारी जो पिन्नी है वह बहुत अच्छी बनेगी यह देखिए यह हमें जो गी है इतना ही स्ट्शिएंट है मेरे लिए अगर आप इसके अंदर गी और एड करना चाहते हो तो आप और भी एड कर सकते हो अगर आप मेरी चाहते हैं तो आप राना सरीटा चैनल पर जाकर प्लेइलिस्ट में आपको बहुत से जिनर की ब्रेक फास्ट की और लंच की आप रस्पी देख सेथे अगर आपको मेरी रस्पी अच्छी लगे तो प्लीज मेरी चैनल को लाइक और शेयर और सस्क्राइब करना मत बुलिए जाईबा और हम बैल डाइकॉन तच कीजिएगा अगर आप पहले आईकॉन तच नहीं करें तो वह आपके पास नहीं पहुंचेगी तो इसलिए पहले अपने बैल डाल अइक अज़िए आप अपने अपे बुल बटन को चैनल को टूप नो तो इसी तरह से हमने लिए इसी से हमने स्कॉट्टे को दस से पंद्रा मिल पर हमने मूंदना है यह देखिए हमारा हर्का ब्राउन हो चुका है तो अब मैंने इसके अंदर जो मैंने खुआ लिया था वो इसके अंदर आट करना है अगर आपको खुई की रख्पी देखना चाहते हो तो आप आई बटन पर क्लिक कीजिए हो वहां पर आपको खुई की रख्पी मिल जाएगी जो कि मैंने ओमेड खुआ बनाया है तो इस तरह से में लो फ्लेम पर ही खुई को डातना है अटे के अंदर तो इस तरह से यह कर लिए तो अब मैंने इसके अंदर जो मैंने बदाम लिया थे इंको काट लिया था वो इसके अंदर मैंने आट कर लिया है अच्छी तरह से और चिन्नी जो मैंने बीग पिसी वी चिनी लिए थी वह इसके अंदर एड कर लिया है याद रखेगा हमने इसको बिल्कूल ठंदा नहीं होने देना है हमने इसको हलका गर्म ही रखना है और अगर आप गर्म में चिनी आड करोगे तो चिनी पानी चोड़ मैं चीनी अगर हम अग्या है करिए देखिएट और अगर आप को बड़ी पिननी ना लेजेई इस फ़्वहतऊ है करें हमने यह देखिए हम ने पनी बनानी यह देखिए यह से आज़ यह पिन्टे की पिन्ट कर बिलकूर आड़ियो चुकी है आप सर्दियों में इसको जुरूरह कि जीएगा हमारे यहां पंजाब के अंदर ये इसी स्टाइल से गड़ पे सर्दियों में बनाई जाती है तो अगर आपको मेरी ये रेस्प अच्छी लगी हूँ तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दन्यवाद